हाँ जी, गुड मॉर्निंग। तो चलो भाई Risk Management की बात कर ले। Risk Management में, आ, Risk Management में, आ, जो वार है वैल्यू एट रिस्क, उसके कितने क्वेश्चंस हैं जो हमें करने हैं। तो अगर देखा जाए जो हमारी बुक्स में कवर्ड नहीं है, दो क्वेश्चंस हैं आपके सामने। वो दो क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी काम खत्म हो जाएगा। थोड़ा सा क्वेश्चंस में जो सॉल्यूशन है वो गलत आया था, फिर उन्होंने सुधारा है, वो मैं सब डिस्कस करूंगा, एक बार सुन लीजिए। तो पहला क्वेश्चन ले ले। यस, क्वेश्चन नंबर वन, ये एमटी में, एमटीपी में आया था, अ, अप्रैल 2021 को, न्यू सिलेबस की एमटीपी में था। क्वेश्चन अच्छा है, कॉन्सेप्चुअल। अगर मैं कहूँ कि मेरी बेसिक्स की क्लासेस जिन्होंने देखा है वो इसको आसानी से कर लेगा, यस, पर इन्होंने गलत सॉल्व कर रखा था, वो सॉल्यूशन मेरे पास में है। फिर उन्होंने आईसीएआई ने ही बाद में इसे ठीक कर लिया, और लॉजिकली ठीक करना भी चाहिए था, वैसा ही होना था। जरा देख ले क्या लिखा, लिखा ABC Limited is considering a project X which is normally distributed and has mean return 2 crore. Sir mean return का मतलब mean 2 CR with a standard deviation 1.60 CR। ठीक है, बात समझ में आ रही है। और लिखा हुआ है नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, मतलब जेड टेबल की जरूरत है, जेड टेबल के बिना हो नहीं सकता। In ABC Limited losses, losses, loss की बात कर रहा है, ऑन एनी प्रोजेक्ट 1 करोड़ से ज्यादा का अगर लॉस है तो फाइनेंशियल डिफिकल्टीज आ सकती है। 1 करोड़ से ज्यादा का लॉस है तो फाइनेंशियल डिफिकल्टीज आ सकती है, ठीक है। और हमें डिटरमाइन करना है प्रोबेबिलिटी, और प्रोबेबिलिटी किसकी, फाइनेंशियल डिफिकल्टी की, मतलब हमें प्रोबेबिलिटी पता करना है कि 1 करोड़ से ज़्यादा लॉस होने की प्रोबेबिलिटी क्या है। क्या ये क्वेश्चन वार का है? नहीं। क्या ये क्वेश्चन मेरी बेसिक ऑफ फाइनेंस की जो क्लासेस है शुरू की इंट्रोडक्शन, क्या उसका है? हाँ, मैंने बेसिक्स में करवा रखा है जेड टेबल, ये वहीं से लिया गया। सर ठीक है, इसमें करना क्या बेटे, बड़ा आसान काम है, सुनना ध्यान से। ये ठीक है सर, और ये हमारा हो गया कर्व, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। और ये एक लाइन होगी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, ठीक है, याद है ये, यस। अब होता क्या है, यहाँ है मीन, मीन कितना करोड़, 2 करोड़। स्टैंडर्ड डेविएशन इधर भी है, स्टैंडर्ड डेविएशन कितना 1.6, मतलब सर इधर कितना जाएगा, जितना भी पॉइंट फोर सी आर और उधर भी वन पॉइंट सिक्स। हमें पता क्या करना है, हमें ये पता करना है कि यार इधर क्या होता है माइनस इन्फिनिटी, इधर क्या होता है प्लस इन्फिनिटी। ओके, यहाँ तक कोई समस्या है क्या? नहीं। हमें ये पता करना है कि जो लॉस है वो एक करोड़ से भी ज़्यादा, माइनस वन सी आर से भी ज़्यादा होने की क्या प्रोबेबिलिटी है। लॉस वन सी आर मतलब उस तरफ आपको सेट करना पड़ेगा। ओके, एग्री, उस तरफ सेट करना है। सर ये तो हम आसानी से काम कर लेंगे। हाँ, तो सबसे पहले हमें इसको किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जेड में। और जेड में कैसे कन्वर्ट करते थे, Z is equal to X minus mu divided by standard deviation. क्या इसका लॉजिक सर क्या है? बेटे लॉजिक मैं बहुत ज़्यादा नहीं बता सकता, मैं फिर से बोल रहा हूँ, लॉजिक के लिए आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा या फिर बेसिक ऑफ फाइनेंस में जाइए जहां मैंने नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन समझा रखा, इसका लॉजिक समझ में आ जाएगा। तो सर x कितना है minus one C R, mu कितना है टू सी आर एवरेज, और स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है वन पॉइंट सिक्स। तो देखिए थ्री माइनस में डिवाइडेड बाय वन पॉइंट सिक्स, तो सर ये आया one point eight seven five, one point eight seven five. क्या यहाँ one point eight seven five की वैल्यू दिया है? नहीं दिया। यहाँ कौन-कौन सी वैल्यू दिया हुआ है जरा देखो सर, one point eight seven five मतलब ये और ये, इन दोनों के बीच का। या बस समस्या क्या है? तो सर इन्होंने क्या हो क्या होगा, इंटरपोलेट किया होगा। और इंटरपोलेट कैसे किया, ये point five six nine four, मतलब मैं कर ही दूं क्या? ठीक है सर कर दीजिए। इन्होंने कैसे किया होगा, इन्होंने किया होगा सर वन पॉइंट एट सेवन पर है zero point four six nine three और वन पॉइंट एट एट पर है zero point four six nine nine, ऐसे ही करते थे। तो सर इन दोनों का बीच का डिफरेंस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, इन दोनों के बीच point four six nine three, point four six nine three, point four six nine three minus point four six nine nine. तो सर ये आ गया zero point zero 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 six. तो हमें किस पर चाहिए one point eight.
सेवन फाइव पर कितना, ऐसे ही करते थे। फिर इसको कैसे बनाते थे हम लोग सर, फिर हम ऐसे लेते थे यार, point four six nine three तो आएगा ही आएगा, ठीक, और प्लस हो जाएगा ये zero point zero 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 six कितने के लिए, पॉइंट ज़ीरो वन के लिए, तो one point eight seven five minus point one point eight seven five minus one point eight seven, तो सर ये आ गया zero point zero zero five, इन दोनों के बीच का difference zero point zero zero five, तो point triple six, point triple zero six divided point zero one into point double zero five plus point four six nine three, तो फाइनल आंसर आ गया zero point four six nine six, that is forty six point nine six percent. कोई दिक्कत नहीं है, इंटरपोलेट करना तो आपको आता है सिक्योरिटी एनालिसिस में, और forty six point nine six percent शायद इन्होंने निकाला भी होगा, forty six point nine six percent निकाला भी है, लेकिन गलत है। सर सर गलत मुझे जब आया था क्वेश्चन तभी लग रहा था कि ये गलत है, और गलत क्यों है, इन्होंने जो सॉल्व किया, हालाँकि इन्होंने भी फिर ठीक कर लिया कि हाँ जी हाँ, यहाँ तक कोई गलती नहीं, one point eight seven five यहाँ तक कोई गलती नहीं। अब देखो ध्यान से देखो बेटे, लिखा क्या इंपॉर्टेंट है, आपको जो दे रखा है वो क्या दे रखा है सर, जेड स्कोर दे रखा, बिल्कुल। अब मेरा सवाल होता है क्यूमुलेटिव एरिया दिया है या टेल का एरिया दिया, कौन सा एरिया दिया है, एरिया चाहिए मुझे एरिया। और सुनो बेटे एरिया कौन सा दिया है, बोले standard normal distribution table Z score providing area, और एरिया किस किस के बीच का, मीन और जेड स्कोर के बीच का, मीन और जेड मतलब सर हमें एरिया कौन सा दिया है बेटे, यही तो समस्या है, हमें जो है ये, ये वाला एरिया दिया है, ये वाला एरिया दिया है, मीन और जेड, ये जेड है, मीन और जेड के बीच में, जबकि हमें चाहिए ये वाला एरिया, दिक्कत ये। तो सर हम, हम जो उठा रहे हैं ये point four six nine three, वो ये वाले एरिया का उठा रहे हैं, नहीं नहीं नहीं, अगर इसके हिसाब से पढ़ूं तो मैं इस एरिया का उठा रहा हूं, जबकि मुझे ये नहीं चाहिए। पूरे इस एरिया का वैल्यू कितना होता है, पॉइंट फाइव, एग्री, पॉइंट फाइव में से ये वाला एरिया माइनस कर दीजिए, इधर का आ जाएगा, सिंपल सी बात है। मतलब सर, मतलब बड़ी सिंपल सी बात है, ये जो है वह इसको मैं पॉइंट फाइव से माइनस करूंगा तो point five minus point four six nine three, ये आ गया zero point zero three zero seven और वन पॉइंट एट, ये वाला देख लेते हैं, point five minus point four six nine nine, तो सर ये आ गया zero point zero three zero one. चाहो तो इसको भी जो आ रहा है आंसर आया है उसको मैं पॉइंट फाइव से माइनस कर सकता हूँ, सीधी सीधी बात, पर चलो इसको कर मैं करके मैं दिखा देता हूँ। It means अगर मैं कह रहा हूँ टोटल एरिया पॉइंट फाइव, इधर का मुझे पता लग गया है zero point four six nine three, तो क्या ये वाला एरिया माइनस कर सकते हो, अ, निकाल सकते हो? हाँ, पॉइंट फाइव में से माइनस करना। अब हम इंटरपोलेट कर सकते हैं, अब कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या इंटरपोलेट करोगे कि साहब ऐसा है वन पॉइंट एट सेवन पर वैल्यू है point zero three zero seven, हाँ बोलो, और वन पॉइंट एट एट पर वैल्यू है point zero three zero one, और हमें चाहिए one point eight seven five पर। तो सर चेंजेस कहाँ कहाँ है, हमें चाहिए इतना पॉइंट कितना हो रहा है, one point eight seven five minus one point eight seven, point double zero five, यहाँ कितना है पॉइंट ज़ीरो वन, और यहाँ कितना, यहाँ कम हो रहा है याद रखना, point zero three zero seven minus point zero three zero one, zero point zero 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 six. अब निकाल लेते हैं, zero point zero three zero seven तो आएगा आएगा माइनस, माइनस क्योंकि ये डाउन हो रहा है इसलिए minus, zero point triple zero six change होता है पॉइंट ज़ीरो वन के लिए, तो पॉइंट डबल ज़ीरो फाइव के लिए कितना, तो point triple zero six divided point zero one into point double zero five minus point zero three zero seven, तो सर ये आ गया zero point zero three zero four percentage में इंटू हंड्रेड, तो ये आ गया sir three point zero four percent chances, three point zero four percent. Sir ये हम ऐसे भी निकाल सकते थे कि जो निकल गया था आंसर, क्या डायरेक्ट भी निकाल सकते थे, मतलब point five minus point four six nine six, तो zero point zero three zero four, yes into hundred, तो sir three point zero four percent, yes ऐसे भी निकल सकता था। इंस्टीट्यूट ने यहाँ गलती किया, थोड़ा सा गलती ये किया कि उसने सीधा यही वाला उठा लिया, एक्चुअली वो दिया ही था, उसने यहाँ लिखने में गलती कर दिया, पर ठीक है। उसके बाद इंस्टीट्यूट ने सुधारा भी है, और सुधार कर ये वाला जो आंसर इसमें है वो ना करके हमने जो आंसर निकाला है ना वो किया फाइनली थ्री पॉइंट ज़ीरो फोर। तो इस क्वेश्चन पे फोकस करना, पाँच नंबर का आया था, आया क्या था, एमटीपी का क्वेश्चन था, उसके बाद अब मिलेगा भी नहीं, हट गया है, पुराना एमटीपी। और एक क्वेश्चन देखें, यस।
ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, ये एग्जाम में आया हुआ, ये क्वेश्चन भी अच्छा है अगर देखा जाए तो। वार का क्वेश्चन है, स्पेशली वार का क्वेश्चन है। और कब आया था साहब? वार नवंबर 2020 अटेम्प्ट में क्वेश्चन आया हुआ है वार का। क्या लिखा हुआ जरा देखते हैं। ऑन ट्यूसडे मॉर्निंग, ठीक, before opening of the capital market, ठीक है, an investor while going through his bank statement has observed that an amount of rupees 7 lakh is lying in his bank account. भाई ट्यूसडे मॉर्निंग को पता लगा कि हमारे बैंक अकाउंट में 7 लाख रुपए पड़ा हुआ है, रखा हुआ है, और this amount is available for use from Tuesday till Friday. और ये जो 7 लाख है आप ट्यूसडे से फ्राइडे तक यूज कर सकते हो। मतलब हमारे पास कितना दिन है, ट्यूसडे, थर्सडे, उसके ट्यूसडे के साथ वेनसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सर मतलब हमारे पास टोटल मिलाकर 4 दिन है। इन पैसों को हम 4 दिन तक यूज कर सकते हैं। The bank require minimum balance of 1000 all the times. भाई 7 लाख को हाथ नहीं लगाओगे आप, मैक्सिमम यूज कर सकते हो 6,99,000, ठीक है, कहीं भी लगा सकते हो। 6,99,000 यूज कीजिए, कोई समस्या नहीं। The investor desire to make a maximum possible investment, investment where VaR should not exceed the balance lying in his bank account. वार में हमको क्या सीखने को मिल रहा था? वार में हमने, वार में हम ये सीखते थे कि मैक्सिमम पॉसिबल लॉस कितना हो सकता, मैक्सिमम पॉसिबल लॉस निकालते थे कि यार इतना लॉस होने की प्रोबेबिलिटी कितना, 99% प्रोबेबिलिटी है कि मैक्सिमम इससे ज्यादा लॉस नहीं होगा, तो मुझे वही निकालना है। मुझे क्या निकालना है? मुझे निकालना है मैक्सिमम पॉसिबल लॉस नहीं, मैक्सिमम पॉसिबल लॉस में कितना करने को तैयार हूं, हो जाए तो हो जाए, कोई दिक्कत नहीं, बोले 6,99,000 मेरे लिए मैक्सिमम पॉसिबल लॉस, ठीक, मैं इतना लॉस बियर करने को तैयार हूं भाई, पर मैं कितना इन्वेस्टमेंट करूं? It means, सुनो बेटे सुनो, आप वार निकालते थे, वैल्यू एट रिस्क, वार का फॉर्मूला क्या होता था सर? एक्स जेड स्टैंडर्डाइजेशन, याद है? हाँ, जिनको याद नहीं है वो खोलकर देख लो कि वार में पढ़ा है। सर यहाँ क्या, यहाँ निकलता था maximum possible loss, this is VaR.
और या सर ये जेट का मतलब नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, हम ये देखते थे कितनी प्रोबेबिलिटी, स्टैंडर्ड डेविएशन। सर ये एक्स क्या, एक्स होता था इन्वेस्टमेंट अमाउंट, कितना इन्वेस्टमेंट करे, इन्वेस्टमेंट कितना किया है, यही होता था। हाँ बोलो हाँ। और यहाँ सुनो, यहाँ उसने आपको मैक्सिमम पॉसिबल लॉस दे दिया है, रिवर्स कैलकुलेशन, और ये भी दिया, ये भी दिया, बोलते बताओ कितना इन्वेस्टमेंट करे, इन्वेस्टमेंट कितना करे। ये बोल फिर से पढ़वाता हूँ क्वेश्चन। देखा, the investor desire to make a maximum possible investment where value at risk should not exceed the balance lying in his bank account. The standard deviation of, standard deviation दिया है कितना, 1.5% पर डे, और हमें बात कितने करना है, 4 दिन में हम इतना लॉस बियर करने को तैयार है, कितना, छह लाख निन्यानवे हजार। तो हमें 1 डे वार नहीं निकालना, एक्चुअल में हमें 4 डे वार दिया, this is 4 days वार। और रिक्वायर कॉन्फिडेंस लेवल कितना, 99%। तो अल्टीमेटली क्वेश्चन क्या पूछ रहा है सर, क्वेश्चन साहब ये पूछ रहा है कि मैं 99% प्रोबेबिलिटी हो जाती है तो हो जाने दो, इतना लॉस बियर करने को तैयार हूँ 4 दिनों में। 4 दिन में मैं छह लाख निन्यानवे हजार लॉस बियर करने को तैयार हूँ। 99% प्रोबेबिलिटी होती है इतना लॉस हो, मैक्सिमम इतना लॉस तो हो जाए, कोई दिक्कत नहीं, पर मुझे इन्वेस्टमेंट कितना करना है, ठीक। तो सबसे पहले क्या मुझे वार दे रखा है? यस, कितना, six lakh ninety nine thousand. Direct direct करूँ? हाँ सर, हमें दे रखा है six lakh ninety nine thousand. X दिया है कि नहीं? जेट के लिए, जेट, जेट हमें देखना पड़ेगा। 99% कॉन्फिडेंस लेवल पे जेट की वैल्यू 2.33 होती थी, पर उसको ऐसा लग रहा बच्चों को नहीं पता है, तो चलो ये जेट 2.3 और 3, this is 99% है, तो 99% पे 2.33, ज़्यादा कुछ देखने की, it means मैंने 99% देखा और यहाँ ढूंढ रहा हूँ 99% कहाँ आएगा, और 99.01 ये ज़्यादा करीब है 99 के, तो वैल्यू कितनी आ गई 2.33। तो यहाँ एक्स को एक्स लेने देता हूँ, एक्स को ऐसा ऐसा वाला एक्स बना देता हूँ, इंटू 2.33। अब सवाल ये है, ये जो मैक्सिमम पॉसिबल लॉस है ये कितने दिनों का है? 4 दिन का। स्टैंडर्ड डेविएशन कितने दिन का है? एक दिन का। तो उसको 4 दिन के स्टैंडर्ड डेविएशन में कन्वर्ट कर सकते हैं क्या? हाँ सर, वो तो हमने किया हुआ है। कैसे होगा बेटे? सर 1.5 स्क्वायर रूट 4, तो ये 4 दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन बन जाएगा, 4 स्क्वायर रूट इंटू 1.5। तो सर ये 3 आ गया, ये आ गया 3, 3 परसेंटेज है तो 0.3 परसेंटेज ही लिख देता हूँ ना, क्या फर्क पड़ा, ठीक। तो क्या x का वैल्यू निकल सकता है? Yes sir, six lakh ninety nine thousand divided by two point three three divided by three percent. Answer चाहिए मुझे, सिक्स लाख नाइन्टी Divided by two point three three divided by कितना, थ्री परसेंट। सर कितना आ गया, सौ लाख। That's it. तो ये था क्वेश्चन, और अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज करके चले जाना। बच्चे तो समझ में नहीं आ रहा था कि बच्चों को क्या करे, इस क्वेश्चन में समझ में आना भी नहीं था, क्योंकि आज तक हम ये निकालने की कोशिश कर रहे थे, इस बार उसने ये दे दिया और ये निकालने को बोला है, इसलिए दिक्कत हो सकती। ठीक है, फाइनल आंसर है हंड्रेड लैक्स। हालाँकि उसने प्रेजेंटेशन ऐसा है तो अच्छा प्रेजेंटेशन है ये, और आप जो करोगे वो भी उस प्रेजेंट, चार नंबर का क्वेश्चन है तो क्या चार नंबर का ही है ना भाई, हाँ चार नंबर का क्वेश्चन है, दो हज़ार बीस न्यू सिलेबस में आया था। ठीक है जी, खत्म करें। यस, Risk Management के दो क्वेश्चन थे, दो, दोनों क्वेश्चन मैंने करवा दिया। पहला क्वेश्चन जो था उसमें वाकई बात थी, गलत कर रखा था आईसीएआई ने, बाकी ठीक भी कर लिया उसके बाद। Thank you. अगले चैप्टर पे चलते हैं। अगला चैप्टर क्या खत्म है, Risk Management लास्ट था, that's it. इतने क्वेश्चन करना, that's it, और कुछ करने की जरूरत नहीं है भाई। नए क्वेश्चन जो बुक में नहीं थे मैंने आपको दे दिया है, खत्म बात। Thank you so much, bye bye.